Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Ps Styles में। I hope you all are doing well. So friends, अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है inderlok Thursday Patri Market का, जल्दी से जाकर देख लो। उसमें आपको इतना मस्त कलेक्शन देखने को मिलेगा ना, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में। सो, अगर आप inderlok market आना चाहते हो, आपको Nearest Metro station मिलेगा inderlok का। गेट नंबर फाइव से आप एग्जिट करोगे, वहीं से मार्केट लगनी स्टार्ट हो जाती है। मार्केट की टाइमिंग है सुबह नौ बजे से लेकर शाम को चार से पाँच बजे तक आपको मार्केट लगी हुई मिलेगी। और परफेक्ट टाइम मैं आपका इसको बता देती हूँ, अगर आपको अच्छे से शॉपिंग करनी है ना, आप दस बजे मार्केट में पहुँच जाओ, बहुत अच्छे से आप शॉपिंग कर पाओगे। सो, यहाँ पे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको कलेक्शन मिल जाता है। और ये मार्केट ओनली थर्सडे वाले दिन लगती है, अदर डेज नहीं लगती, ओनली वीरवार के दिन लगती है। सो, देखते हैं आज का कलेक्शन। यहाँ भैया ने सूट लगाए हुए है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के भैया के पास सूट थे, लेकिन मुझे प्राइस थोड़ा ओवर हाई लगा, नाइन हंड्रेड, नौ सौ रुपये भैया ने मुझे इसका प्राइस बताया, लेकिन क्वालिटी लेकिन थी अच्छी थी, लेकिन अकॉर्डिंग टू प्राइस मुझे ये कॉस्टली लगे। आप बताना आपको ये महंगे लगे या नहीं। सो ये भी जो रखे हुए हैं ना, जो ओपन करे हुए हैं ना भैया ने, वही ये पैकेजिंग करे हुए हैं। इनका प्राइस सेम है नौ सौ रुपये, ठीक है। इस तरह के आपको सूट मिल जाएंगे। ये भैया आप मेट्रो स्टेशन से उतरोगे, पहली शॉप भैया की है, ठीक है। सूट का कलेक्शन लेकिन काफ़ी अच्छा था। इनके जो दुपट्टा थे और फैब्रिक थे वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ थे। सो इस तरह के सूट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छा कलेक्शन होता है यहाँ पे सूट का। साइड में भैया ने ये देखिए यहाँ पे कुछ जीन्स लगाई हुई है, सौ रुपये इसका प्राइस है, सौ रुपये में आपको जीन्स मिल जाती है। और इसमें आपको डेनिम मिल जाएगी, नॉन डेनिम मिल जाएगी, इसमें आपको मिक्स कलेक्शन मिल जाता है, बच्चों से लेकर बड़ों तक का आपको इसमें चीज़ें मिल जाती है। ये देखिए विदाउट स्लिप्स की जैकेट मिली है डेनिम के, इसका प्राइस भी सेम ही होने वाला है सौ रुपये। सो कुछ इस तरह का कलेक्शन आपको देखने को मिल जाता है मेट्रो स्टेशन से एग्जिट करने के बाद। यहाँ पे भैया ने फैब्रिक लगाए हुए हैं, काफ़ी अच्छा कलेक्शन होता है इनके पास। ये जो गले हैं, गले बने हुए, इनका प्राइस है दस रुपये। सो दस रुपये में आपको एक गले बने हुए मिल जाएंगे। और ये जो फैब्रिक है ना, इनका सभी का प्राइस अलग अलग है, क्योंकि सभी ना कुछ छोटे पीस है कुछ बड़े पीस है, तो भैया देखकर ही आपको प्राइस बताएंगे, ठीक है। ये ब्लू कलर का देखिए फ्रंट का आपका ब्लाउज का बन जाएगा, इसका प्राइस भी दस रुपये है। नेट में भी आपको मिल जाएगा, इसका प्राइस भी दस रुपये ही है। सो जितने भी गले थे ना ऐसे ब्लाउज वाले, आगे का फ्रंट एंड बैक, उसका प्राइस दस रुपये था। ये कपड़ा देखिए मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था, इस पर जो एम्ब्रॉयडरी हो रही थी ना काफ़ी अच्छी हो रही थी गोल्डन कलर की। आप इसका ब्लाउज बना सकते हो, बहुत अच्छा कस्टमाइज हो जाता है इसका ब्लाउज। और ये वाइट वाला कपड़ा भी काफ़ी अच्छा लग रहा था, इस पे वाइट कलर के सितारों से बूटी बूटी बनी हुई थी। सो आपको ना यहाँ पे देखिए दस दस रुपये में एक कलेक्शन मिल जाता है। रेड वाला ब्लाउज देखिए आप, बिल्कुल ब्राइडल लहंगे का ब्लाउज लग रहा है। इसमें आपको फ्रंट भी मिलेगा, बैक भी मिल जाएगा। इसका प्राइस भैया ने बीस रुपये बताया था, क्योंकि इसमें आपको अब दो चीज़ें मिल रही है, ठीक है, फ्रंट एंड बैक। सिंगल अगर आप आगे का लेते हो तो आपको दस रुपये में मिल जाएगा। ये भैया भी आपको मेट्रो स्टेशन से आप उतरोगे ना, दूसरी शॉप इन्हीं भैया की है, और हमेशा ये ऐसे ही कलेक्शन लेके आते हैं। इनके पास आपको फैब्रिक के टुकड़े मिल जाते हैं, गले मिल जाते हैं। सो काफ़ी अच्छा कलेक्शन होता है। आप इसमें से ढूंढोगे ना, आपको बहुत अच्छी चीज़ें मिल जाएगी। भैया के पास नेट का भी कलेक्शन होता है, मोतियों वाली। पचास रुपये मीटर के हिसाब से आपको नेट मिल जाएगी। जो प्लेन वाली है उसका प्राइस चालीस रुपये मीटर है। और ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल नेट है, इस पर एम्ब्रॉयडरी हो रही है, सीक्वेंस वर्क हो रहा है। इसका प्राइस है पचास रुपये मीटर। सो ये वाली नेट आपको पचास रुपये मीटर मिल जाएगी। लेकिन ये हर थर्सडे को ना कलेक्शन चेंज होता रहता है, आपको सेम चीज़ नहीं मिलेगी नेक्स्ट थर्सडे। सो आपको कुछ ना कुछ चेंज ही मिलता है भैया के पास। सो इस तरह की नेट आपको पचास रुपये मीटर के हिसाब से यहाँ पे मिल जाती है। भैया के पास आपको प्लेन नेट भी मिल जाती है, उसमें भी काफ़ी कलर ऑप्शन होते हैं। सो आगे चलते आगे देखते हैं भैया के पास। यहाँ देखिए ये भैया ना एक पिलर बना हुआ है, उसके साइड में भैया लगाते हैं। चालीस रुपये मीटर के हिसाब से इनके पास ये सभी फैब्रिक्स होता है। फैब्रिक की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, फोर्टी रुपीज़ मीटर। सो भैया के पास जितना कलेक्शन होता है चालीस रुपये मीटर होता है। बिल्कुल फ्रेश पीसेस होते हैं, कोई स्टेन नहीं होता, कटा फटा नहीं होता। सो भैया आपको मीटर के हिसाब से दे देंगे। और बनारसी मिल जाएगा इनके पास, सिल्क मिल जाएगा, शैंटोन मिल जाएगा, ऑल टाइप्स फैब्रिक भैया के पास होते हैं। ये ऑर्गेंजा का देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। सो ये भी आपको चालीस रुपये मीटर मिल जाएगा। आप इसकी साड़ी, सूट, दुपट्टा जो भी बनाना चाहते हो वो आप बना सकते हो। इनके पास काफ़ी अच्छा कलेक्शन होता है फैब्रिक का। आप सूट, बहुत अच्छा सूट लगने वाला है इसका अगर आप बनाते हो, और इतने अफोर्डेबल प्राइस में बन जाएगा। दो सौ रुपये का आपका पाँच मीटर कपड़ा आ जाएगा। और ये वाला देखिए, ये ना काफ़ी अच्छा सा फैब्रिक था। एक साइड इसका अलग कलर था और इस साइड इसका अलग कलर था। और भैया के पास पीछे भी जो लगे हुए हैं ना, वो भी सब चालीस रुपये मीटर ही है। सो यहाँ देखिए कितना अच्छा कलेक्शन, यहाँ ना आपको नेट मिल रही है और नेट इतनी ब्यूटीफुल थी, मैं आपको क्या बताऊँ। बहुत अच्छा सीक्वेंस वर्क था हर नेट के ऊपर। और आप इसकी साड़ी बना सकते हो, लहंगा बना सकते हो, काफ़ी अच्छा आपका अफोर्डेबल प्राइस में ना लहंगा बन जाएगा। मुझे बहुत अच्छी लगी। सो बीस रुपये मीटर के हिसाब से भैया सेल कर रहे थे। गाइस आप बताओ, ये वाली नेट ना दो सौ तीन सौ रुपये मीटर मिलेगी, लेकिन यहाँ पे आपको बीस रुपये मीटर मिल रही थी। सो बीस बीस रुपये मीटर में आपको इस तरह का कलेक्शन मिल जाता है यहाँ पे नेट का।
इसको थोड़ा थोड़ा दिखाया। सो ये देखिए बीस रुपये मीटर। सो ये ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ मीटर में ना आपको कुछ इस तरह का कलेक्शन मिलेगा।
सो गाइस भैया का प्राइस भी आपने सुन लिया होगा, बीस रुपये मीटर, सब आपको बीस रुपये मीटर मिल जाएगा। बहुत अच्छा सीक्वेंस वर्क हुआ हुआ था इन नेट पे, काफ़ी अच्छा कलेक्शन लगा मुझे। और कुछ में तो आपको बिल्कुल ब्लाउज का डिज़ाइन बना हुआ मिल जाएगा, आप उसको कटिंग करके बहुत अच्छा ब्लाउज कस्टमाइज कर सकते थे।
यहाँ पे आपको ऑर्गेंजा फैब्रिक मिल जाएगा, तीस रुपये मीटर होता है ये और काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी अच्छे इसमें आपको कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ऑर्गेंजा में ना सभी कलर मिल जाते हैं। आप अदर मार्केटों में कलर ऑप्शन का काफ़ी इशू हो जाता है, लेकिन आप यहाँ पे आओ ना, आपको हर एक चीज़ मिल जाती है यहाँ पे इतने अफोर्डेबल प्राइस में। ये जितना भी ऑर्गेंजा फैब्रिक लगा हुआ है सब आपको तीस रुपये मीटर के हिसाब से यहाँ पे मिल जाता है। कोई भी कलर आप लेना चाहते हो और जितना मीटर लेना चाहते हो उतना मीटर आपको भैया के पास मिल जाएगा। भैया के पास ना कुछ अलग अलग फैब्रिक भी आ जाते हैं। ये साटन मटेरियल आया हुआ है, कितना प्रीटी लग रहा है, इतनी शाइनिंग थी, इतना सॉफ्ट था, बहुत अच्छा लग रहा था। सो ऑर्गेंजा फैब्रिक वाले भैया भी आपको मेट्रो स्टेशन से आप जैसे ही नीचे उतरोगे लेफ्ट हैंड पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भैया तीस रुपये मीटर के हिसाब से कपड़ा सेल कर रहे हैं, लेकिन इस कपड़े में ना आपको सूट भी मिल जाएगी, ठीक है। बिल्कुल नेक बना हुआ, बूटी बनी हुई, आंटी ने हाथ में लिया हुआ है, काफ़ी अच्छा था वो, तीस रुपये का था। सो तीस रुपये मीटर के हिसाब से भैया देंगे आपको सूट भी। अगर आप इसमें से कोई आपको सूट मिलता है वो भी भैया नाप के आपको तीस रुपये मीटर के हिसाब से दे देंगे। सो चालीस पचास रुपये में आपका बहुत अच्छा सूट बन जाएगा इसमें से। बस इसमें से आपको थोड़ा सा छांटना होता है और आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें इसमें मिल जाती है। मुझे इसमें काफ़ी सारे सूट दिखे। ये देखिए ग्रीन वाला, डार्क ग्रीन, इस पर भी गला बना हुआ था, काफ़ी अच्छा काम हुआ हुआ था, एम्ब्रॉयडरी था, थ्रेड की एम्ब्रॉयडरी हुई हुई थी। और ये भी आपको तीस रुपये मीटर के हिसाब से मिल जाएगा। दो मीटर का सूट बन जाता है, आपको साठ रुपये का ये कपड़ा मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह का कलेक्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है मेट्रो स्टेशन से एग्जिट करने के बाद। फैब्रिक से रिलेटेड आपको सभी चीज़ें मिल जाती है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए भैया ने जॉर्जेट लगाया हुआ है, ये भैया ने साड़ी का कपड़ा है, ये तीस रुपये मीटर है जो साड़ी वाला है जिस पे काम हुआ हुआ है, ठीक है। थर्टी रुपीज़ मीटर ये जो भैया दिखा रहे हैं ये भी थर्टी रुपीज़ ही मीटर है। इसकी आप साड़ी बना सकते हो, सूट बना सकते हो। काफ़ी अच्छा कपड़ा था, बहुत ही सॉफ्ट था। और ये जो प्लेन वाला कपड़ा है इसका प्राइस है चालीस रुपये मीटर। चालीस रुपये मीटर के हिसाब से आप ये प्लेन वाला कपड़ा ले सकते हो। और जो उस साइड भैया के पास प्रिंटेड में रखा हुआ है, प्रिंटेड में लगा हुआ है, वो सब कुछ तीस तीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको मिल जाएगा। सो आपको फैब्रिक का ना यहाँ बहुत अच्छा कलेक्शन मिल जाता है। यहाँ पे भैया ने देखिए कितने कपड़े लगाए हुए हैं
ले जाओ दीदी तीस रुपए में सब तीस रुपए में निकाल जाओ।
इसमें देखिए।
दो दो हजार वाले टॉप पड़े इसमें तीस रुपए में।
सो फ्रेंड्स भैया का प्राइस आपने सुन लिया होगा तीस रुपये। सो तीस रुपये इसका प्राइस होने वाला है। ये जितना यहाँ पे कलेक्शन लगा हुआ है ना, ये सब आपको तीस रुपये में मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाती है, काफ़ी फैंसी नेटेड चीज़ें मिल जाती है जस्ट ओनली तीस रुपये में। सो ये कलेक्शन आपको कभी-कभी देखने को मिलता है। तीस तीस रुपये में आपको इस तरह की चीज़ें मिल जाती है। इसमें काफ़ी कलेक्शन तो ना बिल्कुल फ्रेश मटेरियल था। आंटी एक आंटी बैठी हुई हैं, उन्होंने इतने सारे पीसेस छांटे हुए थे इसमें से तीस तीस रुपये में।
काफ़ी अच्छा कलेक्शन लगा मुझे, काफ़ी रीजनेबल प्राइस में आपको यहाँ पे चीज़ें मिल जाती है इतने अफोर्डेबल प्राइस में। सो थर्टी थर्टी रुपीज़ का ये सारा कलेक्शन लगा हुआ है। बच्चों की स्कर्ट मिल जाएगी, जीन्स मिल जाएगी, टी शर्ट मिल जाएगी, हुड्डी मिल जाएगी, कुर्ती मिल जाएगी। सो यहाँ पे देखिए भैया ने जॉर्जेट फैब्रिक लगाया हुआ है। जॉर्जेट की आप अगर प्लेन साड़ी बनाना चाहते हो वो बना सकते हो, कोई ड्रेस कस्टमाइज कराना चाहते हो वो करा सकते हो। सो ये सब कुछ आपको तीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको ये जॉर्जेट फैब्रिक मिल जाएगा। इसमें कुछ कटिंग करे हुए पीसेस भी होते हैं और अगर आप काफ़ी बड़ा पीस लेना चाहते हो थान में से वो भी भैया के पास मिल जाता है। थर्टी थर्टी रुपीज़ का ये कलेक्शन होता है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भैया ने फैब्रिक लगाया हुआ है। ये सूट का फैब्रिक है, आप इसका सूट बना सकते हो। इस वाले फैब्रिक का प्राइस होने वाला है थर्टी रुपीज़ मीटर। तीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको ये फैब्रिक मिल जाएगा। इसमें आपको साड़ी से रिलेटेड भी फैब्रिक मिल जाते हैं, जैसे कि शिफॉन मिल जाता है, जॉर्जेट मिल जाता है, जिसकी आप साड़ी बना सकते हो, ठीक है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का भैया के पास आपको फैब्रिक मिल जाते हैं, कलर डिज़ाइन ऑप्शन काफ़ी सारे होते हैं। यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छा ना ये सलवार का कपड़ा था, सो काफ़ी अच्छी ना इसकी थिकनेस थी, फोर्टी रुपीज़ मीटर, चालीस रुपये मीटर के हिसाब से आपको ये वाला कपड़ा मिल जाएगा। लेकिन इसमें आपको पिंक और नेवी ब्लू ही मिलेगा और डार्क पिंक मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह का कलेक्शन यहाँ पे भैया ने लगाया हुआ था। और ये साइड में भैया ने कुछ टुकड़े लगाए हुए थे जो दस रुपए के, बीस रुपए के, इतने रुपए में आपको मिल जाएंगे। कई बार हमें कुछ छोटे पीसेस की ज़रूरत होती है जो कहीं नहीं मिलते हैं, तो वो आपको inderlok मार्केट में मिल जाते हैं। आप उसका छोटा सा पीस ले आओ और यहाँ पे आके सर्च कर सकते हो, आपको चीज़ें मिल जाती है यहाँ पे। यहाँ पे एक और भैया ने देखिए फैब्रिक लगाया हुआ है और इसमें कुछ ड्रेसेस भी हैं, कुछ साड़ियाँ भी हैं, सब कुछ लगा हुआ है इसमें। सो सभी का प्राइस ना डिफरेंट होने वाला है। कोई फैब्रिक बीस रुपये मीटर, चालीस रुपये मीटर, इतने रुपए के हिसाब से यहाँ पे आपको मिल जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।